Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian medical lecture. Guys नया टॉपिक लेकर आया हूं आप लोगों के लिए Constipation, साथ में डिस्कस करेंगे ब्लीडिंग इन स्टूल यानी कि फीकस या लेटरिन में जो ब्लीडिंग होती है उसका क्या कारण है, कोज क्या है, सिम्टम क्या है, लक्षण क्या है, Treatment क्या है, इलाज क्या है, Constipation क्यों होता है, कौन कौन सी दवाई आप उसमें प्रिस्क्राइब कर सकते हो, ये सारी चीज़ें हम लोग देखने वाले। देखिएगा सबसे पहले डिस्कस करते हैं Constipation. Constipation को हम हिंदी में कब्ज के नाम से जानते हैं। गाइस मैं बहुत ही डिटेल से सटीक इंफॉर्मेशन इस वीडियो में दूंगा, बेसिक बेसिक बात नहीं करेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग इसमें चीजें होने वाली है। होता क्यों है बिल्कुल प्रैक्टिकल तौर पे आपको बताऊंगा कि आपको क्या सजेस्ट करना है, पेशेंट को क्या मेडिकेशन यूज करना है, सारी चीजें। Constipation का सबसे पहले देखिएगा लिखा हुआ है कि सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे only three time stool passing in one week is known as constipation. बोल रहा है आमतौर पर एक सप्ताह में तीन से कम बार मल त्याग करने का कब्ज कहा जाता है। यदि कोई व्यक्ति है, यदि कोई मरीज है, उसको अगर स्टूल यानी कि पोटी जो हो रही है, लेटरिन जो होती है, वो हफ्ते में केवल तीन ही बार पास आउट किया जाता है, उस कंडीशन को, उस अवस्था को हम कब्ज या Constipation के नाम से जानते हैं। देखिएगा गाइस बेसिक आपको सिम्टम्स क्या देखने को मिलेंगे। पहला होता है हार्ड स्टूल। आपको मरीज जो है उसको हार्ड स्टूल यानी कि कब्ज में मरीज को सख्त आ, मल आता है। मल यानी कि जो पोटी होती है वो सख्त यानी कि हार्ड होती है। प्रॉब्लम मरीज को during the stool passing problem हो सकती है। इसके अलावा वाइट कलर टंग, इससे भी आप इजीली डिटेक्ट कर पाओगे। सफ़ेद कलर की टंग मरीज की, जो सफ़ेद जिह्वा आपको दिखाई देगी मरीज की। उसके अलावा डिक्रीज फूड इंटेक, मरीज का खाना पीना कम हो जाएगा, भूख कम लगेगी। उसके अलावा जो होगा एब्डोमिनल स्वेलिंग यानी कि मरीज के पेट में बम्प हो जाएगा, मरीज के पेट में स्वेलिंग टाइप की बनने लगेगी इस कंडीशंस में। ठीक है, ये कुछ लक्षण जो है आपको Constipation में देखने को मिलेंगे। आगे बढ़ रहा हूं मैं, Constipation के कॉजेस, एक्चुअल में क्या रीजन होता है Constipation के, क्या कॉजेस होते हैं देखिएगा। पहला बताया गया है डिक्रीज इंटेक ऑफ फाइबर यानी कि कम फाइबर वाला आहार खाना, फाइबर की इंटेक कम कर दिया है। डिहाइड्रेशन यानी कि निर्जलीकरण यानी कि पानी की कमी, पानी ठीक से नहीं पी पा रहा है मरीज, कोई भी व्यक्ति हुआ तो भी उसको Constipation हो सकता है। डिक्रीज एक्सरसाइज यानी कि व्यायाम वगैरह कम करना है। ट्रेवलिंग यानी कि सफ़र के समय उस मरीज को हो सकता है, ठीक है, सफ़र कर रहा है, प्रॉपर पानी इंटेक नहीं कर पा रहा है, या फिर सम मेडिकेशन यानी कि दवाइयाँ जैसे कि कैल्शियम वगैरह की प्रेगनेंसी में मुख्य रूप से दिक्कतें देखी जाती है। और प्रेगनेंसी में सुरक्षित दवाई कौन सी आप Constipation में दोगे वो भी डिस्कस करेंगे। ड्यूरिंग the pregnancy यानी कि गर्भाशय के समय महिलाएं कैल्शियम का सेवन करती है, कैल्शियम की Tablet भी यूज करती है, तब भी उस वजह से भी हो सकता है। और गर्भा जो प्रेगनेंसी महिला है उसमें देखने को मिल सकती है कब्ज की शिकायत है। ये कॉजेस थे। देखिएगा Treatment, देखिएगा इस लैक्टुलोज का एक सॉल्यूशन होता है। Treatment में हम सबसे ज्यादा जो सबसे बेसिक यूज करते हैं वो होता है लैक्टुलोज सॉल्यूशन। गाइस लैक्टुलोज आपको अलग अलग नाम से मिल जाएगा। लैक्टुलोज आपको है ना होगा composition, lactulose is only just a sugar, एक शक्कर का घोल आप इसे समझ सकते हो। ये किसी भी प्रकार से ना तो बच्चों को कोई नुकसान करता है ना कि ये बड़ों को, ठीक है। गाइस लूज के नाम से मिल जाएगा और ज्यादातर यूज की जाती है ड्यूफालेक्स। ये गाइस ब्रांड है, अलग अलग नाम से बिक रही है। ड्यूफालेक्स है लैक्टुलोज सॉल्यूशन ही, लूज के अंदर भी होता लैक्टुलोज सॉल्यूशन ही है। दोनों काफी फेमस है, बहुत ज्यादा मात्रा में इसको इस्तेमाल किया जाता है, बड़े लेवल पे लोग इस्तेमाल करते हैं, बहुत जगह उसकी इस्तेमाल होती है, ठीक है। डोजेज इंपॉर्टेंट है। देखिएगा सोचते कि इतना नहीं देना है, बिल्कुल दो आप, कोई दिक्कत नहीं है। एडल्ट में डोज की 10 एम एल सुबह 10 एम एल शाम को देने पे इजीली कब्ज की शिकायतें मेंटेन होती है, क्योंकि ये just only a sugar, lactulose एक प्रकार की शक्कर होती है, ठीक है। उसके अलावा चाइल्ड डोज बच्चों में देना है ना, 5 एम एल सुबह 5 एम एल शाम को आप इसको दे सकते हो, ये भी काफी इफेक्टिव होता है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट चीज मैंने यहाँ पे बताई हुई है। इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट कि ये is no use in diabetes, जैसे कि शुगर है तो शुगर हम इसको डायबिटीज वाले पेशेंट में इग्नोर करते हैं, कॉन्ट्राइंडिकेशन होता है कि भैया डायबिटिक वाले जो पेशेंट है उसमें हमें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ना तो कोई लूज ना डूफालेक्स इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, उसके लिए कुछ और सॉल्यूशन निकालना चाहिए, ठीक है। तो डायबिटीज वाले मरीज को नहीं देना है। लैक्टुलोज सॉल्यूशन 10 एम एल बी डी बड़ों में और 5 एम एल बी डी यानी कि बच्चों में दी जाती है Constipation में। अगर इससे रिलीफ नहीं होता है बच्चों को या बड़ों को, तो इससे एक और इफेक्टिव सॉल्यूशन होता है, वो होता है हमारा स्मूथ, है ना। स्मूथ जो होता है, स्मूथ एक सिरप आती है स्मूथ, इसके अंदर क्या होता है गाइस, ये देखिएगा कंपोजिशन लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है लिक्विड पैराफिन होता है। लिक्विड पैराफिन के अलावा इसमें मैग्नीशियम हाइड्रोक्लोराइड होता है, सोडियम पिकोसल्फेट होता है, है ना। ये सस्पेंशन मिलता है, स्मूथ के नाम से मिलती है, स्मूथ के नाम से ही आपको मार्केट में मिल जाएगी, काफी फेमस ब्रांड है। अगर बहुत ज्यादा कब्ज हो रहा है और आराम हो ही नहीं रहा है तब इस्तेमाल कर सकते हो। स्मूथ में बात करेंगे हम लोग, एडल्ट में डोज के सेम रहेगा, बीडी दस एम एल दिन में दो बार दे सकते हो, सुबह और शाम, और बच्चों में पाँच एम एल। बच्चे भी कौन से, एक यानी कि डेढ़ साल से लेकर दस साल तक के बच्चों में इस्तेमाल की जाती है, जबकि जो पीछे हमने देखी थी वो एक साल के बच्चों को भी दी जा सकती है, जबकि डेढ़ साल से दस साल तक के बच्चों को इजीली दे सकती है। यूज इन प्रेगनेंसी, महिलाओं में जो यूज होता है वो भी इसमें प्रेगनेंसी में काफी इफेक्टिव ये होती है, बट हमें इसका इस्तेमाल नहीं होता है शायद, इसमें ये इंपॉर्टेंट कॉन्ट्राइंडिकेशन है, ठीक है। स्मूथ का नहीं होता है, बाकी जो पहले हमने देखा था शुगर लैक्टुलोज उसका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि देखो वैसे तो Doctor अगर बात करूं मैं कि स्मूथ सिरप भी कभी-कभी कुछ Doctor गायनेकोलॉजिस्ट जो होते हैं अपने अकॉर्डिंग प्रेगनेंसी में भी इसको प्रिस्क्राइब कर देते हैं, but basically it is not suitable for pregnant female, यानी कि महिलाओं में इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इसका प्रेगनेंसी में इसका इस्तेमाल नहीं होता है। और जो प्रेगनेंसी में इस्तेमाल मेनली की जाती है वो होती है लैक्टुलोज, जो कि काफ़ी इफेक्टिव है लैक्टुलोज और काफ़ी सेफ है, केवल एक शुगर है, तो बच्चों में और गर्भवती महिलाओं में सुरक्षित है। या आप इस्तेमाल लूज या, लूज या फिर आप डुफालेक इस्तेमाल कर सकते हो लैक्टोज सोल्यूशन। और स्मूथ जो होती है कॉन्ट्राइंडिकेशन है, महिलाओं में गर्भावस्था में नहीं दिए थे, बाकी फिर भी Doctor अपने अकॉर्डिंग गायनेकोलॉजिस्ट सजेस्ट करते हैं कभी कभी। प्रिवेंशन ऑफ Constipation से आप बचाव कैसे कर सकते हो, मरीज को कैसे बचाव के लिए बोलना है, ठीक है। फाइबर युक्त भरपूर भोजन करें, अच्छे स्रोत है फल जैसे कि सब्जियां हुई, ये मरीज को बोलना है आप ज़्यादा फल फ्रूट का सेवन करो ताकि आपको Constipation थोड़ा कम होगा। पानी और अन्य तरल पदार्थों को खूब सेवन करें, फाइबर जो होता है और पानी में मल त्याग को नियमित रूप से रखें, मतलब वो जो स्टूल का पोटी का टाइम है, मोशन बन रहा है तो मॉर्निंग में उसको टाइम टू टाइम प्रॉपरली रखे उस चीज को। कैफीन से बचे क्योंकि चाय और कैफीन होता है निर्जलीकरण का कारण बनता है। निर्जलीकरण का मतलब होता है गाइस कि वो जो पेट में जो कॉन्स्ट, पानी की कमी हो जाती है उसे हम लोग डिहाइड्रेशन कहते हैं, निर्जलीकरण कहते हैं। नियमित रूप से व्यायाम करना और हर दिन एक बेसिक चीज़ है, ये पेशेंट को हमको बताना होगी, हर दिन 30 मिनट तक क्रिया करना होता है। अब आते हैं ब्लीडिंग इन स्टूल, यानी कि मरीज को स्टूल में यानी कि पोटी में ब्लीडिंग अगर हो रही है, क्यों हो रही है, कैसे हो रही है, वो देखते हैं। सबसे पहले देखिएगा पासिंग डार्क रेड और black stool in medical condition, ठीक है, ये सब Medical कंडीशन यानी कि मल में खून आना या गहरे गहरे काले रंग का मल आना एक Medical कंडीशन, एक सीवियर कंडीशन होती है जिसमें पेशेंट को इमीडिएटली मेंटेन करना जरूरी होता है, ठीक है। इन Medical टर्मिनोलॉजी जो होता है नोन एज मेलेना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, जो स्टूल में ब्लीडिंग होती है इसको हिंदी जो अपन Medical की भाषा में बोलते हैं मेलेना के नाम से जाना जाता है। दूसरी देखिएगा stool bleeding is not a disease, ये कोई बीमारी नहीं है, but it is a severe symptoms of internal disease. मल में खून आना खुद कोई रोग नहीं है, लेकिन यह कई अंदरूनी शारीरिक समस्याओं का संकेत हो सकता है। आपकी इंटरनल कोई भी बहुत सारी बीमारियां, बहुत सारी प्रॉब्लम ऐसी है जैसे कि आपके स्टोमक में वो छेद हो गया है, ठीक है, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है, इंटेस्टाइन में ब्लीडिंग हो रही है, उसकी वजह से आपके पोटी में ब्लड आ रहा है। तो पोटी में ब्लड आना कोई बीमारी नहीं है, परंतु अंदर के बहुत सारे कारण है, उनकी वजह से आपको स्टूल में ब्लीडिंग देखने को मिल सकती है। ब्लड इन स्टूल सिम्टम यानी कि मल में खून आने के क्या लक्षण होगा। एब्डोमेन बम्प मतलब मरीज का पेट फूलेगा, येलो कलर हो जाएगा, मरीज के स्किन का हल्का येलो कलर दिखाई देगा, रेस्पिरेटरी सांस लेने में समस्या होगी बिल्कुल उसको, हाइपोटेंशन यानी कि लो ब्लड प्रेशर के कम हो जाएगा, टेकिकार्डिया हृदय की गति भी उसकी मरीज की बढ़ती हुई नजर आएगी। ये कुछ लक्षण है जो आपको देखने को मिल सकते हैं और स्टूल में ब्लीडिंग खुद में एक सिम्टम्स है वो, ठीक है।
ब्लड स्टूल कॉजेस, अब भैया कारण क्या है स्टूल में जो ब्लड आता है, पोटी में ब्लड आता है? पहला रीजन बताया गया है एबनॉर्मल ब्लड वेसल, यानी कि जो रक्त वाहिका है वो अबनॉर्मल हो गई है, है ना, एबनॉर्मलिटी की वजह से। होल इन इसोफेगस, एसोफेगस में अगर होल हो गया है, फूड पाइप में यदि कोई छेद वगैरह हो गया है, होगा कब? एक तीव्र उल्टी के कारण इसोफेगस में छिद्र होना, यानी कि बहुत ही स्पीड से, मतलब बहुत अलग ही तरीके से वो वोमिट कर रहा है, बहुत प्रेशर से वोमिट कर रहा है, तो इसोफेगस में छेद टाइप का बन जाता है, तब भी हो सकता है। स्टमक अल्सर, यानी कि पेट में अल्सर, अगर पेप्टिक अल्सर वगैरह हो गए तब हो सकता है। एब्डोमिनल स्वेलिंग, यानी कि पेट में मरीज को सूजन की वजह से भी आपको स्टूल में ब्लीडिंग देखने को मिल सकती है। इंटेस्टाइनल कैंसर, यदि डेफिनेटली गाइस इंटेस्टाइन में यदि किसी प्रकार का कैंसर है तब भी हो सकता है। और इंटर इंटेस्टाइनल वॉर्म, यानी कि कीड़े जो कि पैरासाइटिक इन्फेक्शन होता है, उस कंडीशन में भी आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। ये कॉजेज है कुछ याद रखिएगा इंपॉर्टेंट। और इसके अलावा कुछ और कॉजेज जैसे कि चोट लग गई, पेट में लग गई, गिर गया, एक्सीडेंटल कंडीशन, ऐसी कंडीशनों में भी देखने को मिल सकता है। डायग्नोसिस, अब आप स्टूल में यदि पोटी में अगर ब्लड आ रहा है तो आप क्या टेस्ट करवाओगे मरीज से? पहला होता है एंजियोग्राफी। एंजियोग्राफिकल टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, एंजियोग्राफी से आप पता कर पाओगे, ठीक है, क्या उसका कोई एक रीजन तो नहीं। कंप्लीट ब्लड काउंट सीबीसी आप करवा के देख लो, ये बेसिक बता रहा हूँ। सीबीसी आप करवाओगे तो ब्लड काउंट कम आएगा, आरबीसी कम आएगी। कोलोनोस्कोपी, कोलोन कोलोन की जांच करना, colonoscopy. Stool culture, stool culture में आपके दिखेगा पोटी का सैंपल लेगा मरीज, पोटी के सैंपल से वो कल्चर करेगा, कल्चर करने के बाद उसमें स्टूल इजीली डिटेक्ट हो जाएगा, स्टूल में ब्लड डिटेक्ट हो जाएगा, तब उससे पता कर पाएंगे। ये बेसिक टेस्ट है जो कर सकते हो। इसके अलावा एडवांस अगर बढ़ेंगे तो फीकल ऑकल्ट ब्लड टेस्ट, एक टेस्ट होता है फीकल ऑकल्ट ब्लड टेस्ट के द्वारा मल में खून की उपस्थिति और मात्रा का प-, कितनी मात्रा में खून उपस्थित है इसका पता लगा सकते हैं हम लोग। एक होता है ग्राम स्टेनिंग। ग्राम स्टेनिंग क्यों करते हैं भैया? एक होता है हेलिकोबैक्टीरिया पाइलोरी बैक्टीरिया जो कि संक्रमण की उपस्थिति के लिए टेस्ट किया जाता है, यानी कि हेलिकोबैक्टीरिया पाइलोरी एक बैक्टीरिया है जो कि हमारे स्टमक है ना उसमें छेद करने लगता है अंदर, उसकी वजह से भी ब्लीडिंग होती है, तो ग्राम स्टेनिंग करके उसको डिटेक्ट कर पाओगे आपके कौन सा बैक्टीरिया है, माइक्रोस्कोपी करके देख पाओगे, फिर उसका कल्चर भी आप लगा पाओगे, स्टूल कल्चर में आ जाएगा अगर बैक्टीरिया होगा तो। उसके अलावा कैप्सूल एंडोस्कोपी, कैप्सूल एंडोस्कोपी क्या है? यह एक कैप्सूल होता है जिसको, जिसमें कैमरा लगा हुआ रहता है, इस कैप्सूल को निगला जाता है और यह शरीर में जाकर छोटी आंत में कार्यों को वीडियो रिकॉर्डिंग करता है। कैप्सूल होता है, मरीज में ऊपर से धागा बांध के कुछ इस टाइप से कुछ करते हैं, उसको मरीज को खिला देते हैं। जैसे ही वो अंदर जाता है पेट में तो इंटेस्टाइन में जब जाएगा तब वहां की वो वीडियो रिकॉर्डिंग कर लेता है और इसको इजीली निकाला जा सकता है। ये अभी अभी टेक्निक डेवलप हुई है, इसको इस्तेमाल किया जा रहा है इस इंटेस्टाइन के अंदर देखने के लिए कि इंटेस्टाइन में, पेट में कोई ब्लीडिंग तो नहीं हो रही है, उसकी वजह से पोटी में अगर कोई ब्लीडिंग आती है तो।
Treatment के ऊपर बढ़ते हैं। सबसे पहला देखो, हम जो स्टूल की ब्लीडिंग का कारण पता होगा तो इलाज कर पाओगे। पहले टेस्ट करवा लो, कौन सा टेस्ट करवाना है अगर पता लग गया, जैसे कि पहले Treatment हम लोग कर रहे हैं Treatment फॉर पेप्टिक अल्सर, यानी कि मरीज के पे-, पेट में कोई छाले हो गए हैं और उनसे खून अगर निकल रहा है तो क्या इलाज करोगे आप मरीज का। यदि मरीज को पेप्टिक अल्सर की वजह से रक्त प्रवाह हो रहा है तब आप कौन सा इलाज करोगे। और याद रखिएगा एच पाइलोरी बहुत कॉमन बैक्टीरिया है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है पेप्टिक अल्सर का, ठीक है। देखिएगा सबसे पहले मेडिकेशन एच टू ब्लॉकर हम लोग यूज करते हैं, रेनिटिडिन रेंटेक के नाम से या एसिलोक के नाम से मिल जाएगी आपको। 150 एम जी बी डी दिन में दो बार Tablet फॉर्म में भी अवेलेबल है, आईवी फॉर्म में भी अवेलेबल रहती है एसिलोक, ठीक है। Injection डोजेस की बात करें तो Injection के डोजेस 50 एम जी बी डी दिन में दो बार मरीज को लगाया जाता है। रूट I am और आईवी दोनों इस्तेमाल किया जा सकता है, इस Injection को आईवी भी दे सकते हो, I am भी लगा सकते हो। एच टू ब्लॉकर काफी अच्छा इफेक्ट करेगी। इसके अलावा पेंटाप्रोजोल यानी कि पीपीआई देना पड़ेगा, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर सबको पता है। डोजेस की बात कर लेते हैं, 40 एम जी बी डी ये हमको, अ, दिन में दो बार और 40 एम जी बी डी दो बार यूज कर सकते हो, खाली पेट ज्यादातर देना चाहिए। रूट आईवी इंट्रावीनस ही लगाया जाता है, अगर Injection फॉर्म में है ओनली आईवी लगाते हैं, आईएम नहीं यूज किया जाता है। Tablet फॉर्म को ओरली मरीज यूज करता है। अब इसमें एक चीज और समझनी, एंटासिड हमें देना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि एसिड को कम करेंगे, जब एसिड कम करेंगे तो उसका जो अल्सर है वो थोड़ा उसमें इंप्रूवमेंट मिलेगा। तो एंटासिड में एंटासिड, अ, न्यूट्रलाइज द एसिड को न्यूट्रलाइज करता है। इसमें जो सबसे ज्यादा यूज होती है वो होती है अल्जेल के नाम से मिलती है, अल्जेल के नाम से कंपोजिशन मिलता है आपको। अल-, इसमें जो कंपोजिशन पाया जाता है होता है मेगाल्ड्रेट प्लस, अ, सिमेट, अ, सिमेथेटिक, सिमेथेट, अ, सिमेथिकोन, ठीक है, सिमेथिकोन प्लस, अ, आपको, अ, मेगाल्ड्रेट दोनों का कंपोजिशन मिक्सचर मिलता है अल्जेल के अंदर। बीडी दिन में दो बार 5 एम एल इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे काफी अच्छी एंटासिड में इफेक्ट करती है। इसके अलावा एक अल्सर प्रोटेक्टिंग के लिए एक Tablet भी हम इसमें इस मरीज को दिया जाता है, वो होती है इट इज, जो होती है ये मेनली प्रोटेक्ट करती है, छालों को प्रोटेक्ट करती है, लेयर टाइप की बना देती है, ठीक है। इट प्रमोट टिश्यू ग्रोथ, और ये जो छाले हुए हैं ना जिसमें से खून निकल रहा है उसकी ग्रोथ को भी बढ़ाएगी, छालों को भर देगी ये, ठीक है। इसमें जो होता है कंपोजिशन कोलाइडल बिस्मुथ सबसिट्रेट होता है, कोलाइडल बिस्मुथ सबसिट्रेट होता है। ये Tablet एक 240 एम जी की होती है, दिन में दो बार मरीज को देनी होती है। तो ये पूरा Treatment पेप्टिक अल्सर में किया जाना चाहिए ताकि उसको पेप्टिक अल्सर हो। यदि स्टूल में bleeding, treatment for intestinal bleeding, ये दोनों इंपॉर्टेंट कारण है, या तो पेट में कोई प्रॉब्लम है स्टमक में, या फिर इंटेस्टाइन में ब्लीडिंग हो रही है, है ना। तो इस कंडीशन में आंतों में कोई संक्रमण हो गया है और उसकी वजह से छेद बन गए हो, कोलाइटिस हो गया हो, ब्लड निकल रहा हो, तो क्या Treatment करोगे।
देखो गाइस, सबसे क्लियर मैंने ये एंटीबायोटिक क्लेरिथ्रोमाइसिन इसलिए लिया है क्योंकि ये घाव के इंटेस्टाइन में काफ़ी अच्छा इफेक्ट करती है। वैसे बहुत सारे इन्फेक्शन में यूज होती है, बट क्लेरिथ्रोमाइसिन ये एजिथ्रोमाइसिन नहीं है, ये क्लेरिथ्रोमाइसिन है, बहुत ही इफेक्टिव Medicine है। बीडी पाँच सौ एम जी सुबह शाम इस मरीज को दी जानी चाहिए। इसके अलावा साथ में हम लोग एक Tablet इस्तेमाल करना चाहिए, ये साथ में देना चाहिए सिग्नोफ्लेम। सिग्नोफ्लेम क्या होता है, चार सौ पचास एम जी की Tablet होती है, बीडी सुबह शाम देते हैं। सिग्नोफ्लेम में एक्चुअल में क्या होता है, ये जो होती है पैरासीटामोल होता है, इसके अंदर दो तीन कंपोजिशन होता है, एसिक्लोफेन होता है जो कि ये दर्द को भी कम करेगी, साथ में उसमें जो पेट में आंतों में जो सूजन आई हुई है उसमें भी आराम करेगी। इसके साथ में इनको डाइजेस्ट करने के लिए एक पेंटोप्राजोल या तो आईवी या फिर Tablet फॉर्म में मरीज को सुबह खाली पेट ये देना चाहिए, ये काफी अच्छा इफेक्ट करती है। तो I hope क्या गाइस आपको इतना समझ में आया होगा। ये जो मैंने पढ़ाया है ना, ये पूरा मैंने एक हमारी बुक है, तीन बुक है जो पीडीएफ फॉर्म में देते हैं, नौ सौ पचास रुपए की बुक अवेलेबल रहती है हमारे प्ले स्टोर पे, एप्लीकेशन पे मिलेगी। खरीदना कैसे है जरा सा समझ लो। सिंपली आप प्ले स्टोर को ओपन कीजिएगा, यहाँ पे जाकर सर्च कीजिएगा, सर्च करोगे Indian Medical Lecture, ये आपको लिखना होगा। इस वीडियो को देखते हुए भी आप प्रोसेस कर सकते हो, उसमें वीडियो भी मिलेगी, बहुत सारा पूरा ऑनलाइन कोर्स मिलेगा, पीडीएफ को आप डाउनलोड करके फोटोकॉपी प्रिंट भी निकलवा सकते हो हमारी बुक की। Indian Medical Lecture ये वाली एप्लीकेशन आएगी, इसको जस्ट डाउनलोड करके ओपन कीजिएगा। जैसे ही आप ओपन करोगे आपको ये इंटरफेस ओपन होगा सबसे पहले, और यहाँ पे आपको एक व्हाट्सएप से लॉगिन मिलेगा, नीचे लिखा रहेगा यूज अनदर मेथड। मैं आपको बोलूंगा ये यूज अनदर मेथड पे आप एक बार क्लिक करो। जैसे आप क्लिक करोगे ना, इस पे दूसरा पेज ओपन होगा आपका ये, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डाल के इंटर करना है। इंटर करने के बाद आपको फ्रंट पेज ये ओपन होगा। ये जो नौ सौ पचास बुक पीडीएफ ऑनलाइन, इसमें पूरा ऑनलाइन कोर्स फ्री मिलेगा आपको अंदर ही, और पीडीएफ बुक की तीन मिलेगी, Medical प्रैक्टिस, बेसिक Treatment और आयुर्वेदिक Treatment तीनों मिल जाएगी। और साथ में जब आप इसको ओपन करोगे ना, यहाँ पे जैसे क्लिक करा तो ये ओपन होगा। यहाँ पे जस्ट आप नीचे नीचे देखोगे तो आपको बाय नाउ लिखा मिलेगा और सबसे ऊपर देखोगे तो कंटेंट लिखा मिलेगा। आप यदि कंटेंट पे क्लिक करते हो, कंटेंट पे अगर जाते हो तो ये पेज ओपन होता है। यहाँ पे आप प्री देख पाओगे, बुक है, लाइव क्लासेस है, हार्ट डिसीज है, ईएनटी डिसीज है, मेंटल डिसीज है, हर शरीर की हर एक बीमारियों की बुक के नोट्स आपको मिलेंगे, सबको प्रिंट करवा पाओगे। अगर आप जैसे बाय नाउ, अब इसको खरीदना है तो बाय नाउ पे आप जैसे क्लिक करोगे, नीचे लिखा हुआ है तो आपको ये पेज ओपन होगा। इससे आप फोन पे, गूगल पे, पेटीएम वगैरह जो भी आपको करना हो, नौ सौ पिचहत्तर रुपए का पेमेंट आएगा। क्यों? नौ सौ पचास रुपए प्राइस है, बीस रुपए जीएसटी वगैरह इंक्लूड होके टोटल नौ सौ पिचहत्तर या नौ सौ चौहत्तर रुपए का। पे नाउ पे क्लिक करोगे, पेमेंट मेथड सेलेक्ट करके आपको फोन पे, गूगल पे पे नोटिफिकेशन आएगा, वहां से आप पेमेंट करके डायरेक्टली यहाँ पे जब जाओगे ये सारा ओपन हो जाएगा आपको। I hope कि आपको समझ में आएगा। इस वीडियो को देखते हुए आप परचेस कर सकते हो, बहुत सारी चीजें, एक साल का सर्टिफिकेट भी मिलेगा। Thank you for watching guys, आपका अपना Indian Medical Lecture.